नमस्कार दोस्तों, welcome to K Ayurveda. आज हम बात करेंगे Haritaki के बारे में। Haritaki जो कि एक बहुत ही वंडर हर्ब कहा जाता है और इसमें बहुत सारी पोटेंसी भी होती है, तो इसी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। और इसे अलग-अलग सीज़न के अनुसार यानी कि अलग-अलग ऋतु के अनुसार किस तरह से सेवन किया जाता है, इस बारे में भी मैं आज आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Haritaki का साइंटिफिक नेम टर्मिनलिया चेब्यूला है और इसे चेब्यूलिक मोरोबेलान भी कहा जाता है। इसमें लवण रस के अतिरिक्त अन्य सभी रस मौजूद होते हैं और ये त्रिदोष का शमन करता है और वात का अनुलोमन करता है। सभी का कल्याण करने वाली होने के कारण इसे शिवा कहा जाता है, क्योंकि इसके सेवन से हमारे शरीर में कोई हानि नहीं पहुंचती है, हमेशा फ़ायदा ही पहुंचता है, इसीलिए इसे शिवा कहा गया है। और ये दीपन पाचन गुण युक्त होती है और ये सभी धातुओं को पुष्टि प्रदान करती है। क्योंकि इसमें बहुत सारे antioxidant प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं तो ये श्रेष्ठ वयस्थापक होती है और इसे अगर अनुपान के रूप में लिया जाए तो ये सभी प्रकार की रोगों को शांत करने की क्षमता रखती है। तो अब हम बात करेंगे Ritu Haritaki के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं Ritu Haritaki क्या होता है। ऋतु का मतलब होता है सीजनल वेरिएशन। सीजनल वेरिएशन की वजह से हमारे बॉडी में भी चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से विभिन्न प्रकार की रोगों की उत्पत्ति भी हो सकती है। अगर इस परिवर्तन के समय हम Haritaki को विभिन्न प्रकार के एडजुवेंट के साथ या फिर अनुपान के साथ सेवन करते हैं तो हम उन रोगों से बच सकते हैं जिसे कि Ritu Haritaki कहा जाता है। तो चलिए जान लेते हैं कौन से ऋतु में Haritaki को किसके साथ सेवन किया जाता है। सबसे पहला है वसंत ऋतु यानी कि स्प्रिंग सीजन। स्प्रिंग सीजन में Haritaki को हनी के साथ लिया जाता है, क्योंकि इसके कारण जो स्प्रिंग सीजन में होने वाली फ्लू, कॉमन कोल्ड और वायरल इन्फेक्शन से ये हमें बचाती है। नेक्स्ट है ग्रीष्म ऋतु यानी कि समर सीजन में Haritaki को गुड़ के साथ लेना चाहिए, ऐसा आयुर्वेद का मानना है, क्योंकि समर सीजन में हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड होती है, सनबर्न की समस्या होती है, टाइफॉइड की समस्या होती है, तो इन सभी समस्याओं से जूझने के लिए Haritaki को गुड़ के साथ लिया जाता है। वर्षा ऋतु में Haritaki को सैंधव लवण के साथ लिया जाना चाहिए, क्योंकि Haritaki और सैंधव लवण का जो कॉम्बिनेशन है वो वर्षा ऋतु में होने वाले इन्फेक्शन जैसे कि सोर थ्रोट, फ्लू, फीवर इत्यादि से हमें बचाते हैं।
शरद ऋतु में यानी कि ऑटम सीज़न में Haritaki को मिश्री या शर्करा के साथ लिया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा अगर हम करते हैं तो ये हमें रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से बचाता है। हेमंत ऋतु में यानी कि अर्ली विंटर में Haritaki को शुंठी के साथ लिया जाना चाहिए। शुंठी के साथ इसका जो कॉम्बिनेशन होता है वो जो हेमंत ऋतु में होने वाली एलर्जीज होते हैं उनसे हमें प्रिवेंट करता है। शिशिर ऋतु यानी कि विंटर सीजन में Haritaki को पिप्पली के साथ लिया जाता है। पिप्पली यानी कि लौंग पीपर के साथ इसे देने का विधान है। अगर पिप्पली के साथ हम Haritaki को सेवन करते हैं तो निमोनिया और रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर से ये हमें विंटर में बचाती है। तो ये थी Ritu Haritaki के बारे में। अगर हम इसी तरह से Haritaki का सेवन करते हैं तो सीजनल चेंजेस से होने वाली जो डिजीज़ हैं हम उनसे बच सकते हैं और हमारी इम्यूनिटी को भी हम बढ़ा सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।